प्रवाइब यहां से आदाया एक गंटा लगेगा हमें करतार पर पहुंचने के लिए तो अभी इसको दई दे रहे हैं जो आपने भी ट्रेवलिंग के टैम कर देना है यह थोड़ा ठंडा इसमें गरब पानी डालेंगे अब थोड़ा सा ज्यादा बास इससे में नॉर्मल नॉर्मल इसका टैंपरेचर हो जाए थोड़ा अब यह खाएगा देखाईए जाएगा दोड़ा आपा 70 इसका हूई और भी टुटाने पहाईए दही इसलिए खलाते हैं क्योंकि यह ना कोई हैवी होता है इससे पेट भी बर जाएगा ज्यादा डाइजेस्ट भी हो जाएगा पुरोपर तो इसलिए हम ट्रैवलिंग के टाइम सिर्फ दही देते हैं आपने यह देखना है कि पानी मन देये सिर्फ दै दे सकते हैं दै मिक्स करके पानी नहीुक्त पानी से इसको उल्टी आजे कि लिखोड होता है यह थोड़ा हाड भी होता है इसलिए दई देते हैं कई आप दो गंटे रूपकर आदा गंटा अपना खाना खाकर और इसको भी 15-20 मिनिट इसको खलाकर आदा गंटा इसको भी कुमाना है साथ में जिससे यह अपनी कोट्टी विगरा कर ले प्रोपर वात्रूम पगरा कर ले जिससे यह सही रहे अब देखें कितना एक्टीव हो गये गाड़ी में कितना था सुस्ता सा अभी अभी एक्टीव है पुरा लेजीनेस था पुरा वी ट्रैवलिंग के टाइम डोग हो जाता है अभी तो प्रोपर अच्छे एक्टीव है फुल एक्टीव है कोगी खाना भी खानी है इसने तो तो अब यह रैडी है अब यह जाएगा मैं और वो भी सर है तो लेस्ट को तो डिल्विरी हो गया है वारा जबन शेपर्ड लॉंपोड तो एक्टीव सर के पास पहले एक साल पहले इनके पास जबन शेपड़ी था तो क्या प्रोलम किया थी सर उसको उसमें सीमेट और खारी था जिसके कारण उसके अंदर इतनी इंफेक्शन होगी तो गलने लगाता तो इसके कारण उसकी देथ होगी थी तो फिर इन्हों ने प्लैन मनाया कि एक साल बाद पहले जो पहले बाला भी तो प्रिवाला नाया जैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए अपने फेवरेट शोशल मीडिया नेटवर्क साइट्स पर भोला शोला चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब और फॉलो करें अपने दोस्तों, पडोसियों, पैट लवर्स के साथ हमारे वीडियो और चैनल संबंदित जानकारी को सांजा करें